नमस्कार मैं कानक आप देश रहे हैं अट प्रकाश आए लगर डालते हैं आज की कुछ खाथ ख़बर चंडिगर के वर्ड पार्क में आज लोग पिंजरों में विदेशी पक्षियों को बिलकुल फ्री में देख पाएंगे सूपना लेक और रॉग गार्डन के बीच नगरवन में बने इस वर्ड पार्क में आज एक साल पूरा हो चुका है जिसे लेकर चंडिगर प्रशाफन ने आज बर्ड पार्क में एंट्री फ्री रखी हुई है बर्ड पार्क में पिछले एक साल से चार दशिम लव लाग पर्टेक आचुके है सामाने दिनों में यहां व्यासोकों के लिए टिकेट पचास रुपए रखी गई है यह वहीं विदेशी पर्टेक के लिए टिकेट का रेट सो रुपए तै किया गया है पांच वर्ड से 12 वर्ड तक के बचों के लिए टिकेट 30 रुपए है पालतु पक्षियों के इस शेक्षन में जाने की टिकेट का रेट बचों और बड़ों के लिए 100 रुपए है विदेशीयों के लिए 500 रुपए है पिछले वर्ट 16 नवंबर को पूर्वराष्टे पती रामनात कोविन की पत्नी सवीता कोविन ने इस वर्ट पार्क का उधगाटन किया था नगरवन में बने इस वर्ट पार्क में 900 से अधिक विदेशी पक्षी रखे गए हैं बीते मंगलवार यहां 15 नए बजरीगर बर्ट पार्क में शामिल किये गए थे यह वहीं पर्टेकों की सुवधा के लिए यहां नगरवन में एंट्री गेट पर टिकेट काउंटर खुला गया है पहले यह 200 मेटर अंदर की तरफ था बर्ट पार्क 6 दशमलव एकड में फैला हुआ है बर्टक नगरवन में वन में धाकिल होकर बर्ट पार्क की तरफ जाते हैं वही नगरवन में एंट्री शहर गाडन की तरहा पूरी तरहा निशुल्ग है लगभग सो एकड में फैले नगरवन में बच्चों की लिए जूले और कई प्रकार का अन्याकर्शन मोजूद है चंडिकर प्रशासन का फोरेस्ट विभाग 70 लाग की कीमत से 70 विदेशी पक्षी खरीदने जा रहा है शुतर मुर्ग अफरिका में पाए जाने वाला सबसे बड़ा पक्षी है जो उड़ नहीं सकता वहीं दूसरी ओर इमू आस्ट्रेलिया में पाए जाने वाला सबसे बड़ा पक्षी है यह दोनों विशलकाए पक्षी अब बर्ड पार्क का हिस्सा बनने जा रही है